जिंदगी में पैसों की ज़रूरत कब पड़ जाए कोई भरोसा नहीं। अक्सर पैसों की ज़रूरत के सामने हमारी सेविंग भी कम पड़ जाती है। ऐसे में ज़रूरत पड़ने पर आप बैंक का personal loan या क्रेडिट कार्ड का सहारा लेते हैं, लेकिन ये दोनों तरीके काफ़ी महंगे होते हैं। क्रेडिट कार्ड की ईएमआई कई बार 25 से 30 परसेंट तक चली जाती है। वैसे पैसे पाने का एक और ऑप्शन होता है, बैंकिंग भाषा में इसे overdraft कहते हैं। overdraft को आप क्रेडिट ऑप्शन में से चुन सकते हैं। overdraft एक फाइनेंशियल सुविधा है, इसके द्वारा आप अपने बैंक अकाउंट से तब भी पैसे निकाल सकते हैं जब उसमें पैसे ना हो। जी हाँ, थोड़ा आप हैरान ज़रूर हो जाएंगे, लेकिन ऐसा है। overdraft के तहत आपको जो भी पैसा दिया जाता है वो आपके रिकॉर्ड को देखकर दिया जाता है। ये फैसिलिटी आप अपने बैंक अकाउंट से ले सकते हैं। चलिए पहले personal loan और overdraft के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। ये होता क्या है, इनके नियम और शर्त क्या होते हैं और इसमें कौन से ऑप्शन आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। तो पहले बात करते हैं personal loan की। दरअसल personal loan एक अनसिक्योर्ड loan है जिसमें बैंक आपको एक निश्चित अवधि के लिए एक निश्चित ब्याज दर पर एक निश्चित राशि उधार में देते हैं। आपको हर महीने एक निश्चित तारीख पर एक निश्चित ईएमआई का भुगतान करना होता है। क्रेडिट कार्ड भी कुछ ऐसा ही personal loan के ऑप्शन के जैसा होता है, हालांकि इसमें आपको करीब 50 दिन का इंटरेस्ट फ्री पीरियड मिलता है। आप यदि समय के अंदर पूरा पैसा चुकाते हैं तो आपको कोई ब्याज नहीं देना होता, लेकिन तय समय के बाद पैसा ना चुकाने पर आपको ईएमआई पर मोटा ब्याज देना होता है। अब जानते हैं कि overdraft क्या होता है। overdraft एक क्रेडिट लाइन है जो बैंक द्वारा एक तय सीमा के लिए एक तय अवधि तक एक तय ब्याज पर दिया जाता है। आपके पास जब चाहे स्वीकृत सीमा से राशि निकालने की सुविधा है, साथ ही आपके पास जब चाहे राशि चुकाने की सुविधा भी मौजूद है। ब्याज उपयोग की गई आपकी जो राशि है और उपयोग किए गए जो दिनों की संख्या है उस पर लगाया जाता है। प्रीपेमेंट पर कोई भी जुर्माना नहीं होता। आप personal loan और overdraft के बीच में कंपैरिजन भी जान लेते हैं। तो personal loan में आपको एकमुश्त राशि बैंक की ओर से दी जाती है, इसको चुकाने की एक सीमा तय होती है, इस पर बैंक मोटा ब्याज वसूलते हैं, हर महीने आपको ईएमआई चुकानी होती है। वहीं overdraft की बात करें तो उसमें ब्याज राशि की गणना उपयोग की गई राशि और उपयोग किए गए दिनों की संख्या के आधार पर दैनिक आधार पर किया जाता है। उधारकर्ता के पास जब चाहे तब भुगतान करने की छूट होती है। overdraft आमतौर पर एक साल तक की अल्पकालिक अवधि यानी छोटी अवधि के लिए ज़्यादा उपयोगी होते हैं। अब ज़रा जान लेते हैं कि personal loan या overdraft, इसमें से आपको क्या चुनना चाहिए, क्या बेहतर है। तो यहाँ मैं आपको बता दूं कि दोनों में कुछ खूबियां हैं लेकिन कुछ नुकसान भी हैं। ये आपकी सिचुएशन पर निर्भर करता है। आइए अब ज़रा कंडीशन की बात कर लेते हैं। जब सिचुएशन की हमने बात की है तो, तो अगर loan राशि पहले से पता हो तो personal loan बेहतर रहता है। personal loan ऐसे व्यक्ति के लिए उपयोगी होता है जो ठीक-ठाक जानता है कि उसे कितनी राशि की ज़रूरत है और कितनी अवधि के लिए उसको वो चाहिए होगी। अगर आप मोबाइल, लैपटॉप, कंज्यूमर ड्यूरेबल खरीदना चाहते हैं और पहले से ही कीमत जानते हैं तो आप personal loan का ऑप्शन आराम से चुन सकते हैं। वहीं अगर आपको धन की आवश्यकता है लेकिन सटीक राशि के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता, कुछ निश्चित नहीं है, तो आप ओवरड्राफ्ट का ऑप्शन भी चुन सकते हैं। अब इसको अगर मैं समझाऊं तो एक एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए कि आपको किसी परिजन को हॉस्पिटल में भर्ती कराना है। अब आपको पता नहीं है कि अस्पताल में भर्ती होने के बाद कितना खर्चा आएगा, तो आप ओवरड्राफ्ट का ऑप्शन चुन सकते हैं। ऐसे में आप ज़रूरत के मुताबिक रकम निकाल सकते हैं और ओवरड्राफ्ट का इस्तेमाल नहीं करने पर आपको कोई पैसा भी नहीं देना होता। लेकिन अगर आपको समय पर पैसा चाहिए तो आप तुरंत भुगतान कर सकते हैं। ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए देखते रहिए Money9.